नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। आपके साथ मैं पूनम। दिल्ली शराब नीति केस में दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल ने ईडी के समन का जवाब दिया है। केजरीवाल ने कहा, ईडी का समन पिछले बार की तरह गैरकानूनी है। यह राजनीति से प्रेरित है, इसलिए इसे वापस लिया जाए। उन्होंने आगे कहा कि मैंने ईमानदारी और पारदर्शिता से अपना जीवन जिया है, मेरे पास छिपाने के लिए कुछ नहीं है। ईडी ने अरविंद केजरीवाल को 21 दिसंबर को पूछताछ के लिए समन भेजा है। हालांकि दिल्ली सीएम ईडी की पूछताछ से एक दिन पहले यानी 20 दिसंबर को 10 दिन की छुट्टी लेकर विपश्यना केंद्र के लिए चले गए। संभव है कि वे पूछताछ के लिए एजेंसी के सामने पेश नहीं होंगे। यह दूसरा मौका है जब केजरीवाल समन किए जाने के बाद एजेंसी के सामने पेश नहीं होंगे। इससे पहले एजेंसी ने उन्हें 2 नवंबर को पेश होने के लिए कहा था, लेकिन वो पेश नहीं हुए। उन्होंने लेटर भेजकर एजेंसी से पूछा था कि मैं संदिग्ध हूं या गवाह। इसके बाद 19 दिसंबर को ईडी ने उन्हें दोबारा समन भेजा था। अगर अरविंद केजरीवाल इस बार भी ईडी के सामने पेश नहीं हुए तो जांच एजेंसी तीसरी नोटिस जारी कर उन्हें फिर समन भेज सकती है। ईडी तक समन जारी कर सकती है जब तक केजरीवाल सवाल जवाब के लिए हाजिर नहीं हो जाते। अगर कई नोटिस जारी करने के बाद केजरीवाल एजेंसी के सामने पेश नहीं होते हैं तो ईडी कोर्ट में एक आवेदन जमा कर उनके खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी करने की मांग कर सकती है। इसके अलावा केस की जांच के लिए अधिकारी उनके घर जाकर पूछताछ कर सकते हैं। एजेंसी ठोस सबूत मिलने पर उन्हें गिरफ्तार भी कर सकती है। शराब नीति केस में सीबीआई ने अप्रैल 2023 में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से अपने ऑफिस में करीब साढ़े नौ घंटे तक पूछताछ की थी। सीबीआई से पूछताछ के बाद केजरीवाल ने कहा था कि सीबीआई ने जितने सवाल पूछे मैंने सभी के जवाब दिए, हमारे पास छिपाने के लिए कुछ नहीं है। ये पूरा का पूरा कथित शराब घोटाला झूठ है, फर्जी है और गंदी राजनीति से प्रेरित है। एएपी कट्टर ईमानदार पार्टी है, हम मर मिट जाएंगे पर कभी अपनी ईमानदारी के साथ समझौता नहीं करेंगे। वे एएपी को ख़त्म करना चाहते हैं, लेकिन देश की जनता हमारे साथ है। लगभग छप्पन सवाल उन्होंने पूछे। फिलहाल शराब नीति केस में दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया और एएपी सांसद संजय सिंह जेल में हैं। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।